असलाम अलेकूम वेलकम तो हीटेक शॉप आज हम तिंक पेड T490S अल्ट्रा बुक को रैसेवन एट जनरेशन का फुल रिव्यू करेंगे तिंक पेड T490S की साइस की बात करें तो यह 14 इंच में आता है इसका बेक कवर जो है यह अलुमोनियम का है इसका जो वेट है वो 1.49 केजी है यह सिल्वर कलर में है सिल्वर कलर का बेक जो होता है वो अलुमोनियम का होता है उस वज़ा से इसका वेट जो है 1.49 केजी है और ब्लेक में जो होता है वो प्लास्टिक की बाड़ी होती है तो उसका वेट जो होता है वो 1.35 केजी होता है यह टच स्क्रीन में आता है और विदाउट टच स्क्रीन में भी आता है तिंकपेट T490S को अब देख सकते हैं ये काफी स्लिम लेप्टाप है और लाइट वेट लेप्टाप है तिंकपेट T490S की पोर्ट की बात करें तो ये बेक पर माइक्रो एस्डी कार्ड प्लस माइक्रो सिम की स्लॉट है ये गर देखें तो ये टाइप सी चारजिंग पोर्ट है ये टाइप सी तंडर बोल्ट 3 है ये एधर नेट एक्स्टेंशन पोर्ट है ये USB 3.1 Gen 1 है प्लस HDMI 1.4 और अडियो जे की पोर्ट है राइट साइट पर देखें तो ये USB 3.1 Gen 1 है टैच पेट के राइट साइट पर अगर आप देखें तो ये फिंगर प्रिंट का सेंसर है प्लस वेब केम के साथ फैस लॉक की आप्शन भी मौजूद है इस लिप्टाप की प्रोसेसर की बात करें तो ये आता है इस लिप्टाप की बेस स्पीद 2.1 GHz टर्बो अब्टू 4.8 GHz मेमूरी अगर इस लिप्टाप में आप देखेंगे तो मेमूरी इस लिप्टाप में 16 GB की RAM लगी हुई है 88 GB की 2 RAM लगी हुई है अन बोर्ड ये आप एक्स्टेंड नहीं कर सकते SSD अगर इस लिप्टाप में आप देखें तो 256 GB की M2 SSD लगी हुई है इस लिप्टाप में Wi-Fi अगर इस लिप्टाप में देखें तो Intel Wireless AC 9560 160 MHz की Wi-Fi चिप लगी हुई है प्लस GPU अगर देखें तो Intel UHD Graphics 620 Graphics है डिस्प्लेइ अगर इस लिप्टाप का आप देखेंगे तो यह आता है 1080p रिजूशन के साथ एंटी ग्लेइर इसकी ब्राइटनिस जो है अब टू 300 नेट्स डिस्प्लेइ इस लिप्टाप की बेटरी रिपोर्ट में ने बनाई है यह आप देख सकते हैं इसकी जो डिजाइन केपेसिटी है वो 57,000 MWH ह है और चार्ज के साथ यह इसकी फुल चार्ज केपेसिटी 59,230 MWH है साइकल काउंट अगर इसका आप देखे तो 469 साइकल काउंट है इस लिप्टाप का इसकी बेटरी की टाइमिंग तक्रीवन राउंड अबौर्ट सेवन टू एट होर्स बेटरी बेक अप होती है इस लिप्टाप की जो कफी ज्यादा है करे वादाइ σबड़ की डूए। करे वारता है कर दो दो कि बेटरी मेरा की की जो कि जो मुआ देन αफट雇ड की बेटर कि आ वादा की मरें राउंग झाल झाल लिनो तिंकपेट T490S का बेक कावर में ओपन करके आपको देखाता हूँ कि इसमें क्या-क्या लगा हुआ है और क्या-क्या आप अपग्रेड कर सकते हैं इसमें रेम जो होती है वो अन बोर्ड होती है और SSD को आप वन टीवी तक अपग्रेड कर सकते हैं कि अपग्रेड कर सकते हैं यह प्रोसेसर चिप है प्रोसेसर फैन है इसकी जो रेम होती है वो अन बोर्ड होती है यह M2 SSD लगी हुए इस लेपटाप की और यह बड़ी साइस की बैटरी है जो आप देख सकते हैं और यह dual speakers इसकी जो Wi-Fi चिप है यह चोटी सी Wi-Fi चिप है इस लेपटाप की कर दो